जॉन लॉरेंस भारत के गवर्नर जनरल रहे थे। इनका कार्यकाल एक हज़ार आठ सौ चौंसठ से एक हज़ार आठ सौ उनहत्तर तक था। इनके समय में निम्नलिखित महत्वपूर्ण कार्य हुए। एक, कलकत्ता, बंबई और मद्रास में हाईकोर्ट की स्थापना। दो, हेनरी चैम्बरलेन के अध्यक्षता में उड़ीसा में अकाल आयोग का गठन। तीन, भारत व इंग्लैंड के बीच समुद्री टेलीग्राफ सेवा का प्रारंभ एक हज़ार आठ सौ पैंसठ। चार, कैंपबेल अकाल आयोग का गठन। पाँच, एक हज़ार आठ सौ पैंसठ में भूटान के साथ युद्ध और भूटान का पूर्ण विलय। छह, इसने अफगानिस्तान के संदर्भ में कुशल अकर्मण्यता की नीति का पालन किया। Lord Lawrence का इतिहास। लॉर्ड एल्गिन के बाद सर विलियम डेनिसन को भारत का अस्थायी वायसराय बनाया गया था, जिनका कार्यकाल 2 दिसंबर एक हज़ार आठ सौ तिरसठ से 12 जनवरी अठारह सौ चौंसठ ही तक था। सर विलियम डेनिसन के बाद Lord Lawrence को भारत का वायसराय बनाया गया, जिनका कार्यकाल 12 जनवरी अठारह सौ चौंसठ से 12 जनवरी अठारह सौ उनहत्तर ई तक था। Lord Lawrence के कार्यकाल एक हज़ार आठ सौ पैंसठ ही में भूटान के द्वारा भारत पर आक्रमण किया गया था। Lord Lawrence के ही कार्यकाल में सबसे महत्वपूर्ण कार्य एक हज़ार आठ सौ पैंसठ ही में भारत और यूरोप के मध्य प्रथम समुद्री टेलीग्राफ सेवा की शुरुआत की गई थी। Lord Lawrence के कार्यकाल एक हज़ार आठ सौ छियासठ ही में उड़ीसा, आधुनिक नाम ओडिशा, में अकाल पड़ा था। Lord Lawrence के द्वारा अफगानिस्तान के साथ हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई थी, जिसे भारतीय इतिहास में शानदार निष्क्रियता के नाम से जाना जाता है। Lord Lawrence के कार्यकाल एक हज़ार आठ सौ अड़सठ से उनहत्तर ई में ही बुंदेलखंड में भीषण अकाल पड़ा। इसके बाद हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में अकाल आयोग का गठन किया गया था।